Jammu Kashmir प्रशासन ने राज्य में स्थानीय निवासी बनने के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। इस बदलाव के तहत अब वो लोग भी Jammu Kashmir के स्थायी निवासी बन सकते हैं जिन्होंने राज्य की महिला के साथ विवाह किया है। साथ ही उनके बच्चे भी यहाँ के स्थायी निवासी बन सकते हैं। अब तक Kashmir में अनुच्छेद 370 और 35 ए लागू था। तब अगर कोई कश्मीरी महिला राज्य से बाहर शादी करती तो उसके पति और बच्चों को राज्य की स्थायी नागरिकता नहीं मिलती थी। हालांकि महिला राज्य की स्थायी निवासी रहती थी। वहीं अगर कोई कश्मीरी पुरुष राज्य से बाहर की महिला के साथ शादी करता था तो उसकी पत्नी और बच्चों को भी राज्य का स्थायी निवासी माना जाता था। लेकिन अब Jammu और Kashmir प्रशासन ने 20 जुलाई 2021 को जारी की गई अधिसूचना में महिलाओं को भी पुरुषों के बराबर अधिकार दे दिए हैं। अब केंद्र शासित प्रदेश प्रशासन स्थानीय महिला के उस जीवन साथी को भी domicile certificate इशू करेगा जो राज्य से बाहर का है। domicile का अर्थ होता है निवास स्थान। दरअसल अधिकतर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कुछ सुविधाएं उन्हीं लोगों को मिलती हैं जो वहां के मूल निवासी होते हैं। या तो आपका जन्म वहां का होना चाहिए या फिर आपको सबूत देना होता है कि आप वहां लंबे समय से रह रहे हैं। अलग-अलग राज्यों में इसके लिए अलग-अलग नियम हो सकते हैं। Jammu Kashmir में भी स्थायी निवास के नियम अलग थे। आपको बता दें कि अनुच्छेद 35 ए से Jammu Kashmir की सरकार और वहां की विधानसभा को ही स्थायी निवासी की परिभाषा तय करने का अधिकार था। अनुच्छेद 35 ए अनुच्छेद 370 का ही एक हिस्सा था, जिसके चलते भारत के किसी अन्य राज्य का नागरिक ना तो Jammu Kashmir में संपत्ति खरीद सकता था और ना ही वहां स्थायी नागरिक बनकर रह सकता था। 18 मई 2020 को सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश में नया domicile एक्ट लागू किया था। सरकार ने कहा था कि Jammu Kashmir में किसी भी सरकारी पद पर नियुक्ति के लिए यहाँ का स्थायी निवासी होना मुख्य पात्रता है। आपको बता दें कि पिछले साल नया domicile एक्ट लागू किए जाने के बाद पाकिस्तान ने इसका विरोध किया था और कहा था कि भारत का ये नया domicile एक्ट Jammu Kashmir की आबादी को बदलने के लिए है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा था कि भारत का ये नया नियम पूरी तरह गैरकानूनी है और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के दोनों देशों के बीच हुए एग्रीमेंट का खुला उल्लंघन है। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 व 35 ए हटाने का प्रस्ताव रखा था। 6 अगस्त को इसी प्रस्ताव को लोकसभा में रखा गया था, जो दोनों सदनों में चर्चा के बाद पास हो गया था और अनुच्छेद 370 व 35 ए को रद्द कर दिया गया था। अनुच्छेद 370 Jammu Kashmir को विशेष राज्य का दर्जा देता था। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी वरुण ने। आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से देश में हालात कुछ ठीक नहीं है। आप लोग भी सुरक्षित रहिए, अपने घरों के अंदर रहिए। घर से बाहर सिर्फ तभी निकले जब कोई ज़रूरी काम हो। जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें तो मास्क ज़रूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अगर आपने अब तक वैक्सीन की डोज नहीं ली है तो आप कोरोना वैक्सीन भी ज़रूर लगवा लें। आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। शुक्रिया।